Hello friends, GK Guruji Adda के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मैं शैलेश आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी को पता है, जो ctet का एग्ज़ाम है आपका वो जुलाई में अब अगला ctet होगा, तो इंतजार नहीं करना है, तैयारी कंटिन्यू करते चलना है। आज हम लोग ज्योग्राफी के पांचवें चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। ये चैप्टर ctet की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, तो चैप्टर भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो प्यारे साथियों, आइए इस चैप्टर को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आएंगे उनको अंडरलाइन और गोला करते हुए पढ़ेंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा। चलिए चलते हैं अपने सबसे पहले टॉपिक पर। चलिए, जैसा कि आप पहले अध्याय में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन है, अर्थात मानव यहाँ जीवित रह सकता है, क्योंकि जीवन के लिए क्या आवश्यक है? भूमि, जल, हवा, ये सब पृथ्वी पर मौजूद हैं। पृथ्वी की सतह ऐसी है कि जिसमें पर्यावरण के तीन महत्वपूर्ण घटक आपस में मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल कहा जाता है। गैस की परतें जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरती हैं उसे वायुमंडल कहा जाता है। यहाँ आपको ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड जैसी दूसरी गैसें पाई जाती हैं। पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे जलमंडल कहते हैं। जल में सभी अवस्थाएं होती हैं जैसे बर्फ, जल और जलवाष्प। तो बल जो आपसे पूछ लेगा कि जल की कौन-कौन सी अवस्थाएं हैं, तो याद रखिएगा बर्फ, जल और जलवाष्प, ये तीन अवस्थाओं की चर्चा यहाँ पर की गई है। चलिए ग्रीक भाषा में कुछ शब्दों की उत्पत्ति जान लेते हैं। लिथोस का मतलब होता है पत्थर, एटमोस का मतलब होता है वाष्प, ह्यूडर का मतलब होता है जल, बायोस का मतलब होता है जीवन। चलिए अब भूमंडल पर चलते हैं और देखते हैं इससे संबंधित क्या-क्या चीजें हैं। जो इंपॉर्टेंट रहेगा उसको नोट्स जरूर बना लीजिएगा, मैं आपको बताता चलूंगा। पृथ्वी के ठोस भाग को भूमंडल कहा जाता है। यह भूपर्पटी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों का बना होता है जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। पृथ्वी की सतह को दो मुख्य भागों में बांटा जा सकता है। बड़े स्थलीय भूभागों को क्या कहते हैं? महाद्वीप कहते हैं। याद रखिएगा, जो बड़े और स्थलीय भूभाग हैं उनको महाद्वीप कहते हैं तथा बड़े जलाशयों को महासागरीय बेसिन के नाम से जाना जाता है। विश्व के सभी महासागर आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ये भी फैक्ट याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्या विश्व के सभी महासागर अलग हैं? नहीं, वो एक दूसरे से जुड़े हैं। चलिए आगे चलते हैं। समुद्री जल का तल सभी जगह समान होता है, इसलिए स्थल की ऊंचाई को समुद्र जल से मापा जाता है जिसे शून्य माना जाता है। ये जो पूरा घेर दिया हूँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट की श्रेणी में आता है, इसको नोट बना लीजिएगा, अपनी नोट्स में सेव कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा। ये आपका विश्व का मानचित्र है, इस मानचित्र को आप लोग देख लीजिएगा। चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने अगले टॉपिक पर और देखते हैं यहाँ क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। चलिए, विश्व का सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट समुद्र तल से, देखिए क्या लिखा है, समुद्र तल से 8848 मीटर ऊंचा है। विश्व का सबसे गहरा भाग, चलिए देखते हैं, विश्व का सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट समुद्र तल से 8848 मीटर है। याद रखिएगा कितना है, मीटर में है। तो सबसे ऊंचा समुद्र के तल से, यहाँ एक शब्द लिखा है, समुद्र के तल से 8848 मीटर ऊंचा है। विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत महासागर का मेरियाना गर्त है, जिसकी गहराई लगभग 11022 मीटर है। क्या आपने कभी कल्पना की है समुद्र की गहराई पृथ्वी के सबसे ऊंचे भाग में इतनी अधिक भी हो सकती है? आपने कल्पना नहीं की होगी। चलिए, न्यूजीलैंड के एडमंड हिलोरी तथा भारत के तेनजिंग नॉर्गे शेरपा उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन को पृथ्वी के सबसे ऊंचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति हैं। ये इंपॉर्टेंट लाइन है। और पूछा जाता है, जापान की जुंको ताबेई विश्व की पहली महिला थी जिसने 16 मई 1975 को माउंट एवरेस्ट पर कदम रखा। बछेंद्री पाल भारत की पहली महिला जिन्होंने 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को एवरेस्ट पर कदम रखा। याद रखिएगा, क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट की श्रेणी में आता है। चलिए, पृथ्वी पर सात महाद्वीप हैं। ये विस्तृत जलराशि के द्वारा एक दूसरे से अलग हैं। ये महाद्वीप हैं एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। विश्व के मानचित्र को देखिए और स्थल का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में आपका पाया जाता है। चलिए एशिया के बारे में जानते हैं। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का एक तिहाई भाग में फैला है। पूर्वी गोलार्ध में यह स्थित है। ये सभी इंपॉर्टेंट हैं। कर्क रेखा इस महाद्वीप से होकर गुजरती है, भी इंपॉर्टेंट है। एशिया के पश्चिम में क्या है? यूराल पर्वत है जो इसे यूरोप से अलग करता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। यूरोप और एशिया के संयुक्त भाग को यूरेशिया कहा जाता है या यूरोप एशिया कहा जाता है। चलिए यूरोप की बात करते, एशिया से बहुत छोटा है। यह महाद्वीप एशिया के पश्चिम में स्थित है। आर्कटिक वृत्त इससे होकर गुजरता है। यह तीन तरफ से जल से घिरा है। विश्व के मानचित्र में इसकी स्थिति आपको देखना है। तो कितने तरफ से यूरोप घिरा है? तीन तरफ से समुद्र से घिरा है, याद कर रखे रहिएगा। एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है अफ्रीका। विषुवत वृत्त या जीरो डिग्री अक्षांश इस महाद्वीप के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। आप पाएंगे कि यह एक ऐसा महाद्वीप है जिसे होकर कर्क, विषुवत और मकर तीनों रेखाएं गुजरती हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए, सहारा का रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है जो कि अफ्रीका में स्थित है। यह महाद्वीप चारों तरफ से समुद्रों एवं महासागरों से घिरा है। विश्व के मानचित्र को देखिए, आप देखेंगे कि विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी अफ्रीका से होकर गुजरती है। तो विश्व की सबसे लंबी नदी कौन है? नील नदी। और कहाँ से गुजरती है? अफ्रीका से।
अफ्रीका का मानचित्र देखिए, बताइए कि कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत वृत्त इनके किन किन भागों से होकर गुजरती है, आपको भागों के नाम बताना है। चलिए, उत्तर अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। यह दक्षिण अमेरिका से एक सक्रिय स्थल से जुड़ा है, जल से नहीं जुड़ा, स्थल से, जिसे पनामा स्थल संधि कहते हैं। कंफ्यूज मत होइएगा, पनामा स्थल संधि से यह जुड़ा है। चलिए, कहा जाता है कि यह महाद्वीप पूरी तरह से उत्तर एवं पश्चिम गोलार्ध में स्थित है। यह महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा है। क्या आप इस महासागरों का नाम बता सकते हैं? स्थल संधि का मतलब होता है स्थल का वह सकरा भाग जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है, ये स्थल संधि है। जल संधि पानी का वह सकरा भाग जो दो बड़ी जल राशियों जैसे समुद्रों तथा महासागरों को एक दूसरे से जोड़ता है, जैसे भारत और श्रीलंका के बीच में जल संधि पाई जाती है। चलिए दक्षिण अमेरिका के बारे में जानते हैं। दक्षिण अमेरिका का अधिकांश भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। इसके पूर्व एवं पश्चिम में कौन से दो महासागर स्थित हैं, आपको बताना है। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला इंडीज इसके उत्तर और दक्षिण की ओर फैली है। दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन बहती है, याद रखिएगा। सबसे लंबी नदी नील है और सबसे बड़ी अमेजन है। ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है, तो सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया है। पूरी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह चारों तरफ से महासागरों समुद्र से घिरा है, इसीलिए इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। अंटार्कटिका एक बहुत बड़ा महाद्वीप है जो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। चूंकि यह दक्षिण ध्रुव क्षेत्र में स्थित है, इसीलिए यह हमेशा मोटी बर्फ की परतों से ढका रहता है। यहाँ किसी भी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं है। बहुत से देशों के शोध केंद्र यहाँ स्थित हैं। भारत के भी शोध केंद्र यहाँ स्थित हैं। इनके नाम मैत्री और भारती हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैत्री और भारती। चलिए, महासागर में जो जल है उसका सत्तानवे दशमलव पाँच परसेंट भाग कैसा है, लवण वाला है, और दो दशमलव पाँच भाग अलवण जल है, याद रखिएगा। पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। इसका इकहत्तर परसेंट भाग जल, उनतीस प्रतिशत भाग स्थल है। जलमंडल में जल के सभी रूप उपस्थित हैं। महासागर, नदी, झील, हिमनद, भूमिगत वायुमंडल की जलवाष्प भी इसमें सम्मिलित है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का सत्तानवे प्रतिशत से अधिक भाग महासागरों में पाया जाता है और वह इतना अधिक खारा होता है कि हम लोग इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। मानव के उपयोग में ये नहीं आ सकता है। चलिए आगे बात करते हैं। शेष जल का बहुत बड़ा भाग बर्फ की परतों एवं हिमनदियों तथा भूमिगत जल के रूप में पाया जाता है। जल का बहुत कम भाग अलवण जल के रूप में पाया जाता है जो मनुष्य के इस्तेमाल में आता है। यही कारण है कि नीले ग्रह में रहने के बावजूद हमें पानी की कमी महसूस होती है। चलिए महासागर की हम आपसे जल्दी से चर्चा कर लेते हैं। महासागर जलमंडल के मुख्य भाग हैं जो आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। महासागरीय जल हमेशा गतिशील रहता है। क्या रहता है? गतिशील। तरंगे, ज्वार भाटा, महासागरीय धाराएं महासागरीय जल की तीन मुख्य गतियां हैं। क्या क्या है? तरंगे हैं, ज्वार भाटा है, महासागरीय धाराएं हैं।
बड़े से छोटे आकार के आधार पर क्रमशः पांच महासागर हैं। तो सबसे बड़ा प्रशांत है, फिर अटलांटिक महासागर है, हिंद महासागर है, दक्षिणी महासागर है, उसके बाद आर्कटिक महासागर हमारा आता है। चलिए बात करते हैं प्रशांत महासागर का सबसे बड़ा है या पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त प्रशांत महासागर में है। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। अब आकार भी पूछा जाएगा, वृत्ताकार है। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका इसके चारों ओर स्थित हैं। आपको 5.1 चित्र जाकर के देखना है। प्रशांत महासागर के चारों ओर इन महाद्वीपों की स्थिति भी आपको पता लगाना है। चलिए, अटलांटिक महासागर दूसरा आपका सबसे बड़ा महासागर है। यह अंग्रेजी भाषा के यस अक्षर के आकार का है कि पश्चिमी किनारे पर उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका है, पूर्वी किनारे पर यूरोप एवं अफ्रीका है। अटलांटिक महासागर की तटरेखा बहुत अधिक दंतु रहित है। यह अनियमित और दंतु रहित तटरेखा प्राकृतिक पोताश्रयों एवं पत्तनों के लिए आदर्श स्थिति है। व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है, ये भी नोट कर लीजिएगा, पूछा जाता है व्यापार की दृष्टि से सबसे व्यस्त। हिंद महासागर ही एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर है, यानी भारत के नाम पर है। यह महासागर त्रिभुजाकार है। तो हिंद महासागर कैसा है? त्रिभुजाकार है, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। इसके उत्तर में एशिया, पश्चिम में अफ्रीका और पूर्व में ऑस्ट्रेलिया स्थित है, ये भी याद रखिएगा। दक्षिण महासागर अटलांटिका महाद्वीप के चारों ओर से इसको घेरे हुए है। यह अंटार्कटिका महाद्वीप से उत्तर की ओर और 60 डिग्री दक्षिण अक्षांश तक फैला हुआ है। चलिए आगे चलते हैं। आगे बात करते हैं आर्कटिक महासागर उत्तर ध्रुववृत्त में स्थित है। यह उत्तर ध्रुववृत्त के चारों ओर फैला है। प्रशांत महासागर से छिछले जल वाले एक सक्रिय भाग से जुड़ा है जिसे बेरिंग जलसंधि के नाम से जाना जाता है। यह उत्तर अमेरिका के उत्तरी तटों तथा यूरेशिया से घिरा है। चलिए, वायुमंडल यह हमारी चारों ओर से गैसों की एक परत से घिरी हुई है जिसे वायुमंडल कहा जाता है। वायु की यह पतली परत इस ग्रह का महत्वपूर्ण एवं अटूट भाग है। यह हमें ऐसी वायु प्रदान करती है जिससे हम लोग सांस लेते हैं। यह यह वायुमंडल हम लोगों को सूर्य की कुछ हानिकारक किरणों से बचाता है। चलिए वायुमंडल की बात करते हैं। वायुमंडल 1600 किलोमीटर ऊंचाई तक फैला है। कितना? 1600, नोट कर लीजिएगा। वायुमंडल को उसके घटकों, तापमान अन्य के आधार पर पांच परतों में बांटा गया है। इन परतों को पृथ्वी की सतह से शुरू करते हुए क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल कहा जाता है। इस इमेज में आपको दिखाया गया है। चलिए मैं आपको इमेज में दिखा देता हूँ। ये आपके हैं। तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक है क्षोभ मंडल, इसके बाद समताप मंडल, फिर मध्यमंडल, फिर आयन मंडल और फिर बहिर्मंडल होता है। और कौन सी स्थितियां किसके लिए हैं आपको इमेज में भी दिखाया गया है। चलिए अब बात करते हैं वायुमंडल मुख्यतः ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन का बना है, जो कि साफ एवं शुष्क हवा का निन्यानवे प्रतिशत भाग है। आयतन के अनुसार नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट, ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत तथा दूसरी गैसें जैसे कार्बन, आर्गन इत्यादि एक प्रतिशत मात्रा में है। ऑक्सीजन सांस लेने के लिए आवश्यक है, जबकि नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। कार्बन डाइऑक्साइड यद्यपि बहुत कम मात्रा में है, लेकिन यह पृथ्वी के द्वारा छोड़ी गई ऊष्मा को अवशोषित कर लेती है, जिससे पृथ्वी गर्म रहती है। यह पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक होती है। ऊंचाई के साथ वायुमंडल के घनत्व में आपको भिन्नता मिलती है। ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है कि ऊंचाई पर जाने के बाद वायुमंडल में घनत्व में भिन्नता मिलती है या नहीं।
यह घनत्व समुद्री तल पर सबसे अधिक होता है। जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं तेजी से घटता जाता है। क्या आप जानते हैं कि पहाड़ों पर पर्वतारोहियों को हवा के घनत्व में कमी के कारण सांस लेने में कठिनाई होती है? ऊंचाई पर सांस लेने के लिए उन्हें अपने साथ ऑक्सीजन का सिलेंडर लेकर जाना पड़ता है। ठीक है, जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं तापमान घटता जाता है। चलिए, ऊपर की ओर जाने पर तापमान भी घटता जाता है। वायुमंडल पृथ्वी पर दबाव डालता है। एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग-अलग होता है यह दबाव। कुछ क्षेत्रों में हम अधिक दबाव महसूस करते हैं जबकि कुछ क्षेत्रों में कम। वायु उच्च दाब से निम्न वायु दाब की ओर बढ़ती है। ये अब की बार क्वेश्चन पूछा गया था, ये वाली लाइन को बहुत बढ़िया से याद कर लीजिएगा। वायु हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। गतिशील वायु को पवन कहा जाता है। चलिए जीवमंडल की बात हम आपसे कर लेते हैं। जीवमंडल जीवमंडल स्थल जल हवा के बीच का एक सीमित भाग है, जहां वह भाग है जहां जीवन मौजूद है। जीवों की बहुत सी प्रजातियां हैं जो सूक्ष्म जीव बैक्टीरिया से लेकर के बड़े स्तनधारियों के आकार में पाई जाती हैं। मनुष्य सहित सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से जीवमंडल में जुड़े रहते हैं। जीवमंडल के लिए प्राणियों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, पादप जगत एवं जंतु जगत। ठीक है, पृथ्वी के ये जो है <clears throat> तीनों परिमंडल आपस में पारस्परिक क्रिया करते हैं एवं एक दूसरे को किसी न किसी रूप में प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए लकड़ी तथा खेती के लिए वनों को काटा जाए तो इससे ढलुआ भाग पर मिट्टी का कटाव तेजी से होने लगता है। इस प्रकार प्राकृतिक आपदाएं जैसे भूकंप, पृथ्वी की सतह में परिवर्तन होना, हाल ही में सुनामी के कारण अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूहों का कुछ भाग पानी में डूब गया है। झीलों तथा नदियों में दूषित पदार्थों के प्रवाहित होने से उनका जल मानव के इस्तेमाल के लायक नहीं रह जाता। यह जल दूसरे जीवों को भी नुकसान पहुंचाता है। चलिए, उद्योगों, तापीय विद्युत संयंत्रों, गाड़ियों का उत्सर्जित पदार्थ वायु को प्रदूषित करता है। कार्बन डाइऑक्साइड वायु का एक महत्वपूर्ण घटक है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि के कारण पृथ्वी के तापमान में वृद्धि हो रही है। इसे भूमंडलीय तापायन कहा जाता है। इसलिए भूमंडल, वायुमंडल तथा जलमंडल के बीच के प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने के लिए पृथ्वी के संसाधनों को सीमित उपयोग की आवश्यकता है। चलिए, इसी के साथ आपका ये टॉपिक कंप्लीट होता है। इस टॉपिक से संबंधित जो भी आपकी क्वेरीज हैं, आप अगर इससे संबंधित कोई टॉपिक है जो कम समझ में आया है, जो आपको समस्या क्रिएट करता है, आप कमेंट कर दीजिएगा। उस टॉपिक में मैं नए तरीके से वीडियो बना दूंगा, नोट्स के माध्यम से वीडियो बना दूंगा। आपकी जो भी समस्याएं होंगी उनका पूरा का पूरा समाधान किया जाएगा प्यारे साथियों। तो इसके लिए आप परेशान नहीं होना है आपको, ठीक है। जो भी समस्याएं हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हैं, आप उनको रखिए, ठीक है, उसको सॉल्व करने का प्रयास किया जाएगा। बाकी आप लोग अपनी तैयारी को कंटिन्यू करते रहिए, ठीक है। ctet का एग्ज़ाम फिर से जुलाई में होगा, तो बिल्कुल आपको परेशान नहीं होना है और अपनी तैयारी को कंटिन्यू करते रहना है, ठीक है। चलिए, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे। तब तक के लिए आप सभी का चैनल पर जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।